नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तन्मय और ये है Realme 9 Pro Plus का बॉक्स। यहाँ पे जो है मैंने इसको फर्स्ट सेल में ऑर्डर कर लिया था, जल्दी से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ये है बॉक्स Realme 9 Pro Plus का। यहाँ पे ऊपर 5G लिखा हुआ है, मोस्ट ट्रस्टेड टेक्नोलॉजी ब्रांड। जल्दी से इसको ओपन करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉक्स ओपन होते ही ऊपर लिखा हुआ है great story since the first leap. Box के अंदर आपको जो है एक नॉर्मल टीपीयू कवर दिया गया है। हालांकि दोस्तों ये टीपीयू कवर जो है यहाँ पे ब्लैक टिंट के साथ आता है, तो गाइज यहाँ पे ये जो है जल्दी से येलो कलर पे चेंज नहीं होगा। साथ में कुछ डॉक्यूमेंटेशन और सिम इजेक्टर टूल ये आपको देखने को मिलता है। Phone इसको रखते हैं थोड़ी देर के लिए साइड में। साथ में ये है यहाँ पे 60 वॉट का सुपर डार्ट चार्जर और यहाँ पे इनका यूएसबी टाइप सी वाला केबल। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जो है यहाँ पे ब्लैक कलर में बाय करा हुआ है। सामने की तरफ जो है यहाँ पे एक डिस्प्ले प्रोटेक्शन दिया हुआ है, इसको भी यहाँ पे निकाल लेता हूँ। सबसे पहले मैं इसके प्राइसिंग के बारे में बात करना चाहूंगा। ये जो स्मार्टफोन है मुझे यहाँ पे सत्रह हजार रुपए का पड़ा है। अब गाइज ये मुझे कैसे पड़ा, यहाँ पे सबसे पहले आपको जो है दो हजार रुपए का एच डी एफ सी के कार्ड पे डिस्काउंट देखने को मिलता है। उसके बाद साथ में यहाँ पे जो है मैंने अपना पुराना पोको एफ वन को एक्सचेंज करा तो मुझे जो है साथ में वहाँ पे छः हज़ार रुपये का डिस्काउंट देखने को मिला, या फिर मैं कहूँ छः हज़ार रुपये का एक्सचेंज वैल्यू मिला। तो यहाँ पे जो है मुझे इस तरीके से Realme Pro Plus जो है बेस वेरिएंट यहाँ पे मुझे सत्रह हज़ार रुपये का मिल गया था। तो यहाँ पे जो है एक्सचेंज वैल्यू भी आपको काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रही है। साथ में यहाँ पे फर्स्ट सेल में जो है एच डी एफ सी का डिस्काउंट भी अवेलेबल था। सबसे पहले इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करते तो गाइस यहाँ पे जो है पीछे की तरफ आपको ग्लास बैक दिया गया है। ग्लास बैक में जो है यहाँ पे डेफिनेटली आपको फिंगरप्रिंट्स जो है वो देखने को मिल जाएंगे। ये आप देख सकते हैं फिंगरप्रिंट्स जो है ये यहाँ पे डेफिनेटली पड़ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये ब्लैक कलर है तो आपको फिंगरप्रिंट्स जो है काफी जल्दी भी दिखने लग जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्लास्टिक की फ्रेम दी गई है। साथ में यहाँ पे जो है लुक एंड फील मुझे बहुत ही ज्यादा प्रीमियम लगा है। इन हैंड फील बहुत ही ज्यादा अच्छा आ रहा है। यहाँ पे इसकी थिकनेस जो है यहाँ पे 1.99 mm की है। साथ में यहाँ पे इसका वेट जो है 182 ग्राम्स का है। वाईफाई कनेक्ट करते वक्त मुझे एक चीज नोटिस हुई कि यहाँ पे जो है ये 5 गीगाहर्ट्ज और जो 2.5 गीगाहर्ट्ज है दोनों को ही ये जो है सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे इसको मैंने सेटअप कर लिया है। जल्दी से इसका फिंगरप्रिंट और इसका फेस अनलॉक टेस्ट कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे टैप किया, ओपन हो गया, फिर से क्लोज करते हैं, टैप किया और ये हो गया ओपन। तो बहुत ही फास्ट फिंगरप्रिंट स्कैनर है। और साथ में मैंने यहाँ पे फेस अनलॉक का भी सेटअप कर लिया था। जल्दी से फेस अनलॉक भी टेस्ट कर लेते हैं। हालांकि इसका जो फेस अनलॉक है वो यहाँ पे Camera के थ्रू ही काम करता है, तो ये जो है रात को यहाँ पे काम नहीं करेगा, बट स्टिल यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे अभी जो है लॉक कर लेता हूँ। अब यहाँ पे ऑन करते हैं, ओके अनलॉक हो गया। वापस करके देखते हैं, लॉक नहीं हुआ, वापस लॉक करते हैं, अनलॉक हो गया। तो गाइज यहाँ पे जो है बहुत ही इंस्टेंटली हो जाता है। अब यहाँ पे मास्क के साथ ट्राई कर लेते हैं, क्या यहाँ पे मास्क के साथ ये मुझे पहचान पाता है या नहीं। यहाँ पे लॉक कर लिया मैंने, ओके, तो मास्क के साथ भी इसने जो है अनलॉक कर लिया, जैसे कि आपने देखा। तो गाइज यहाँ पे जो है मास्क पहन के अगर आप इसे अनलॉक करते हैं तो वो भी यहाँ पे काम कर जाएगा। Phone को चालू करते ही सबसे पहला चीज मुझे यहाँ पे नोटिस हुआ है वो यहाँ पे ब्लोटवेयर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने सारे ब्लोटवेयर दिए गए हैं, जैसे कि सो लूप हो गया, फिनशेल, hot apps, hot games, Realme link का ऐप भी दिया गया है यहाँ पे, Facebook, Amazon, Snapchat, Daily Hunt, Josh, PhonePe, more apps के अंदर लिंक्डइन और ये बुकिंग डॉट कॉम मौज कर रहे हैं यहाँ पे। साथ में यहाँ पे जो है शेयर चैट वगैरह भी काफ़ी सारे ब्लोटवेयर्स दिए गए हैं। हालांकि देखते हैं कि क्या हम यहाँ पे इसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो डेफिनेटली आप जो है यहाँ पे इसको अनइंस्टॉल कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं अनइंस्टॉल का जो बटन आ रहा है तो ये जो है अनइंस्टॉल हो जाएगा। बट यहाँ पे डेफिनेटली हॉट ऐप्स को आप यहाँ पे डिसेबल करके रख सकते हैं सेटिंग्स के अंदर से। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है डिसेबल का ऑप्शन आ जा रहा है। यहाँ पे सबसे पहले डिस्प्ले की बात कर लेते हैं। डिस्प्ले में आपको यहाँ पे 6.43 इंचेस का फुल एच डी एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, जिसमें आपको 90 हर्ट्ज और 360 हर्ट्ज का टच रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। साथ में यहाँ पे आपको जो है ये डिस्प्ले एचडीआर कंपैटिबल देखने को मिलता है। ये देख सकते हैं यूट्यूब के अंदर जो है ये यहाँ पे फुल क्वालिटी में यहाँ पे एचडीआर में प्ले कर सकता है। बट यहाँ पे जो है नेटफ्लिक्स और अमेजॉन जैसे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के अंदर जो है ये यहाँ पे एचडीआर कंटेंट प्ले नहीं कर पाता। साथ में यहाँ पे आपको वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अगर आप इसे बिना कवर का यूज करते हैं तो गाइज यहाँ पे डेफिनेटली ये जो है टेबल पे वॉबल हो रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। डिस्प्ले का जो कलर है वो मुझे बहुत ही ज्यादा बढ़िया लगा है। डिस्प्ले जो है बहुत ही ज्यादा ब्राइट आता है। यहाँ पे आपको थाउजेंड निट्स का पीक ब्राइटनेस देखने को मिलता है। बट गाइज ये जो पीक ब्राइटनेस है ये आपको यहाँ पे कभी कभार ही देखने को मिलेगा। बाकी समय पे ये जो है यहाँ पे 700 टू 600 तक ही यहाँ पे पीक ब्राइटनेस देता है। जब भी जरूरत पड़ती है तब यहाँ पे ये 1000 निट्स तक भी जाता है। बस यहाँ पे मुझे थोड़ी सी एक चीज खराब लगी है कि यहाँ पे जो है आपको चिन बहुत ही बढ़ा दिया गया है। यहाँ पे चिन को जो है थोड़ा सा और छोटा कर देते तो काफी ज्यादा मजा आता। स्पीकर की बात करूँ तो गाइज यहाँ पे आपको डुअल स्पीकर दिया गया है। नीचे की तरफ आपको एक स्पीकर दिया गया है, साथ में दूसरा वाला जो स्पीकर है वो यहाँ पे ईयरपीस के अंदर है। जल्दी से यहाँ पे गाने वगैरह सुन लेते हैं। यहाँ पे सिंपली आपको मैं प्ले करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे डेफिनेटली यहाँ पे जो है स्टीरियो इफेक्ट उतना अच्छे तरीके से तो नहीं दे पाता, क्योंकि यहाँ पे जो दूसरा स्पीकर है जो हेडसेट के अंदर है उसमें थोड़ा सा कम साउंड आता है और ये जो नीचे वाला स्पीकर है उसमें थोड़ा सा ज्यादा साउंड आता है, तो थोड़ा स्टीरियो इफेक्ट उतना अच्छे तरीके से नहीं आ पाता। बट यहाँ पे वॉल्यूम काफी ज्यादा अच्छी है और स्पीकर की क्लैरिटी काफी ज्यादा बढ़िया दी गई है। साथ में यहाँ पे आपको थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक भी देखने को मिल जाएगा, जो कि काफी बढ़िया बात है और यहाँ पे गेमर्स के लिए काफी सही रहेगा यहाँ पे। और मैंने जो है इसको टेस्ट करा और मुझे जो है काफी बढ़िया साउंड क्वालिटी मिली है इसके थ्री पॉइंट फाइव एम एम जैक। इसके परफॉर्मेंस की बात करूँ तो इसमें जो है आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 920 देखने को मिलता है, जो कि एक सिक्स एन एम का प्रोसेसर है।
इसमें मैंने जो है इसको आधे घंटे तक यूज़ करा और मुझे जो है इसके परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगा है। डे टू डे लाइफ में आपको जो है कोई भी लैग जिटर देखने को नहीं मिलेगा। साथ में इसमें आपको जो है U F S two point two का स्टोरेज देखने को मिलता है और L P D D R four X का रैम दिया गया है। तो यहाँ पे मल्टीटास्किंग और यहाँ पे जो है कॉपी कट पेस्ट और एडिटिंग वगैरह जैसे काम जो है बहुत ही बढ़िया तरीके से हो जाते हैं। पबजी में परफॉर्मेंस देखने से पहले एक छोटा सा स्पीड टेस्ट करवा देता हूँ। यहाँ पे जो है मैंने पबजी इंस्टॉल कर लिया है, देखते हैं यहाँ पे कितने सेकंड में ये स्टार्ट होता है। वन टू थ्री, ओके, तो इसको स्टार्ट करने में इसको 27 सेकंड्स अप्रॉक्स 26 सेकंड्स का टाइम लग गया, जैसे कि आपने यहाँ पे देखा। यहाँ पे जो है स्टार्टअप जो है वो फास्ट था, बट गाइज यहाँ पे थोड़ा सा और फास्ट हो सकता था, थोड़ा सा और ऑप्टिमाइजेशन की जरूरत है। वहीं पर मैं बात करूँ पबजी के अंदर के सेटिंग्स की, तो आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा ग्राफिक्स के अंदर जो है अभी ये डिफॉल्ट में एच डी पे हाई पे प्ले कर रहा है, बट यहाँ पे डेफिनेटली आप जो है स्मूथ पे एक्सट्रीम तक जा सकते हैं, सिक्सटी एफ पी एस तक आप यहाँ पे खींच सकते हैं। बैलेंस पे आप यहाँ पे अल्ट्रा तक जा सकते हैं, एच डी पे भी आप यहाँ पे अल्ट्रा तक जा सकते हैं और एच डी आर पे भी आप यहाँ पे जो है अल्ट्रा तक जा सकते हैं और अल्ट्रा एच डी यहाँ पे जो है डिसेबल किया हुआ है। तो हम जो है यहाँ पे स्मूथ और एक्सट्रीम पे खेलने वाले हैं। तो यहाँ पे जो है मैंने कुछ देर तक पबजी खेला, मुझे जो है इसमें परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा मिला है। 60 एफ पी एस आराम से स्मूथ पे जो है चिपक के मिल रहा था। यहाँ पे जो है उतना एक्सट्रीम टेस्ट तो मैं नहीं कर पाया, इसके लिए आपको यहाँ पे फुल रिव्यू के लिए वेट करना पड़ेगा। उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मैं जो है फुल Detailed Review भी देने वाला हूँ। ओवरऑल Realme 9 Pro Plus जो है मुझे रॉ परफॉर्मेंस के मामले में बहुत ही ज़्यादा तगड़ा लगा है। यहाँ पे आपको रॉ परफॉर्मेंस गेमिंग में और बाकी डे टू डे टास्क और यहाँ पे हैवी टास्क में भी जो है मुझे काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला है। अब इसके कैमरास की बात करते हो, यहाँ पे आपको तीन कैमरास देखने को मिलते हैं। तो इसका मेन कैमरा जो है वो आपको यहाँ पे 50 मेगापिक्सल का सोनी का I am x seven six six का सेंसर दिया गया है। साथ में इसमें जो है आपको 1.8 का एपर्चर देखने को मिलता है ओ I S के साथ। साथ में नीचे है आपका यहाँ पे वाइड एंगल वाला कैमरा जो कि 8 मेगापिक्सल का है। ये जो है सोनी का I am x three five five वाला सेंसर दिया गया है। इसका जो फील्ड ऑफ व्यू है वो है यहाँ पे 119 डिग्रीज का। तो यहाँ पे आपको जो है 120 के अप्रॉक्स यहाँ पे फील्ड ऑफ व्यू देखने को मिलता है वाइड एंगल कैमरा का। और साथ में यहाँ पे आपको वही फालतू 2 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया जो कि कोई काम का नहीं है। अब यहाँ पे कुछ सैंपल इमेजेस और वीडियोस देख लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे ओ I S के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे ये रहे कुछ सैंपल्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है पहला फोटो, ये मैंने इंडोर में जो है स्टूडियो लाइटिंग में कैप्चर करा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं डिटेलिंग जो है वो काफी ज्यादा बढ़िया है और साथ ही साथ यहाँ पे जो है फेस में काफी ज्यादा जो है ब्यूटिफिकेशन करा गया है। हालांकि मैंने यहाँ पे जो है ब्यूटिफिकेशन ऑफ कर दिया था, फिर भी जो है यहाँ पे स्किन को स्मूथनिंग वगैरह करा गया है, बट ओवरऑल जो फोटो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आया हुआ है। अगला फोटो हम यहाँ पे देख लेते हैं, ये है बैक कैमरा से। यहाँ पे आप देख सकते हैं एचडीआर जो है वो ढंग का कुछ काम करता हुआ मुझे नहीं दिखा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो शेडो वाला पार्ट है उसमें कोई डिटेल नहीं आ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हाईलाइट वाले पार्ट में जो है काफ़ी अच्छा डिटेल आ रहा है। पीछे आप दीवार पे भी देख सकते हैं डिटेलिंग काफ़ी अच्छी आ रही थी, बट गाइज यहाँ पे जो शेडो वाला पार्ट है यहाँ पे जो है बिल्कुल भी आपको डिटेल देखने को नहीं मिलेगा। अगले फोटो में जो है यहाँ पे मैंने एआई हाईलाइट ऑन कर दिया था, उसके बाद जो है हल्का सा यहाँ पे शेडो में जो है इंफॉर्मेशन देखने को मिल रहा था, बट स्टिल यहाँ पे जो है एचडीआर को और इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। अगला यहाँ पे देख सकते हैं ह्यूमन पे जो है कुछ इस प्रकार का यहाँ पे लगता है देखने में। यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्यूटिफिकेशन मैंने यहाँ पे ऑफ कर दिया था, बट स्टिल यहाँ पे देख सकते हैं स्किन में कितना ब्यूटिफिकेशन करा गया है। डिटेल्स की बात करो तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बाल जो है वो यहाँ पे शार्प रखा गया है, बट गाइस यहाँ पे फेस में जो है डिटेल की कमी मुझे लगी है। ये फोटो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है सेल्फी कैमरा से क्लिक करा गया है। ये जो फोटो है इसमें मुझे डिटेलिंग की कमी लगी है, साथ ही साथ यहाँ पे जो है मुझे पूरा फोटो बहुत ही ज्यादा स्मूथ लगा है। खाने के जो फोटोज आते हैं वो काफी ज्यादा बढ़िया आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं खाने में जो है बहुत ही ज्यादा वाइब्रेंट फोटोज आते हैं। ये वाला फोटो आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो है आपको ये वाला पार्ट पूरा ब्लोन आउट देखने को मिलता है। यहाँ पे जो है सनराइज दिख रहा था इस वाले पार्ट पे और बहुत ही एक ऑरेंज कलर का ग्रेडियंट आया हुआ था, वो जो है यहाँ पे कैप्चर नहीं हुआ है। तो एचडीआर या फिर मैं कहूँ जो डायनामिक रेंज है उसको थोड़ा सा और इंप्रूव करने की जरूरत है realme को। यहाँ पे आप देख सकते हैं विदाउट मास्क मैंने क्लिक करा है, यहाँ पे भी वही सीन है। शार्पनेस यहाँ पे आपको सिर्फ बालों में देखने को मिलती है, बट फेस में जो है कोई भी डिटेल आपको देखने को नहीं मिलता है ढंग से। ये पोर्ट्रेट मोड से क्लिक करा गया था और यहाँ पे आप देख सकते हैं पोर्ट्रेट मोड जो है बहुत ही बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। एज डिटेक्शन जो है वो काफी ज्यादा सही निकल करके आता है और बैकग्राउंड में भी आप यहाँ पे देख सकते हैं डायनामिक रेंज भी काफी सही रहती है। ये वाला शॉट मैंने स्पेशली डायनामिक रेंज को टेस्ट करने के लिए लिया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में जो स्काई है उसको जो है बहुत ही बढ़िया तरीके से रखा गया है। बैकग्राउंड में ये जो पेड़ है इसको भी यहाँ पे जो है अच्छे तरीके से रखा गया है। डिटेल्स वगैरह काफी ज्यादा सही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है यहाँ पे नॉर्मल कैमरा से लिया गया शॉट और ये है वाइड एंगल कैमरा से। नॉर्मल कैमरा पे जो है आपको काफी अच्छा डिटेलिंग देखने को मिलता है डे लाइटिंग कंडीशन में। हालांकि दोस्तों यहाँ पे जो है ब्राइट पार्ट्स को जो है यहाँ पे थोड़ा सा और कंट्रोल करने की जरूरत है realme को। अगला फोटो जो है वो यहाँ पे वाइड एंगल कैमरा से, और वाइड एंगल कैमरा को मैं ये कहूंगा कि आपको जो है एकदम ब्राइट डे लाइट में एक दो बजे या फिर बारह बजे यहाँ पे इसको यूज करना चाहिए, वरना यहाँ पे जो है वाइड एंगल कैमरा बिल्कुल भी यूजफुल नहीं है। यहाँ पे जो है ये सनसेट का टाइम था, साढ़े पाँच छह बजे हुए थे और यहाँ पे आप देख सकते हैं शेडो वाला जो पार्ट है वो बिल्कुल भी यहाँ पे जो है उनमें डिटेल्स नहीं है। और गाइज यहाँ पे जो है हाईलाइट वाला पार्ट भी जो है ढंग से यहाँ पे एचडीआर पे काम नहीं कर रहा है। अगला फोटो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो स्किन टोन्स है यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी बढ़िया स्किन टोन्स आए हुए हैं, कलर्स भी काफी ज्यादा बढ़िया आए हुए हैं। पीछे की तरफ जो पेड़ का कलर है वो भी काफी बढ़िया आया हुआ है, बच्चे के शर्ट का कलर भी काफी सही आया हुआ है और एक्यूरेट कलर है, एग्जैक्टली यही कलर का उसने शर्ट पहना हुआ था। तो गाइस काफी बढ़िया कलर प्रोडक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। वहीं पे आप देख सकते हैं ये है पोर्ट्रेट मोड और गाइस पोर्ट्रेट मोड में भी जो है आप देख सकते हैं एज डिटेक्शन बहुत ही ज्यादा सही है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे बच्चे की इस साइड में आप देख सकते हैं ये वाले पार्ट में जो है ब्लर यहाँ पे मिस हो गया है।
बट गाइस फिर भी यहाँ पे जितना इसने जो है डिटेक्ट करा है उतने पार्ट्स में जो है काफ़ी अच्छे तरीके से ब्लर देखने को मिल रहा है। ये वाला शॉट देख सकते हैं, ये यहाँ पे इंडोर कंडीशंस में लिया गया था। और गाइज यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं सारे लाइट्स कैसे दिखने में लग रहे हैं। यहाँ पे जो सबसे ब्राइटेस्ट पार्ट है वो है मेरा स्क्रीन। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला पार्ट जो है पूरा ब्लोन आउट है और आपको पता होगा स्क्रीन में कौन है। बाकी यार यहाँ पे जो है बहुत ही बढ़िया फोटो आया हुआ है, कलर्स काफ़ी एक्यूरेट आए हुए हैं, थोड़ा सा सैचुरेटेड ज़्यादा है बट गाइज कलर्स काफ़ी प्यारे लग रहे हैं देखने में। अगले है कुछ नाइट सैंपल्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें जो है ये वाइड एंगल Camera से क्लिक करा गया है। यहाँ पे जो है नाइट मोड को ऑन करके मैंने क्लिक करा है। वाइड एंगल Camera में जो है बिल्कुल भी डिटेलिंग नहीं आता है नाइट मोड पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही लो लाइट है। यहाँ पे जो है सिंपली छोटे छोटे जो एलईडीज, यहाँ पे मेरे पीछे ये वाला जो एलईडी लाइट है ये यहाँ पे सिर्फ जल रहा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसा आपको जो है रिजल्ट देखने को मिल रहा है। डायनामिक रेंज भी काफ़ी ज़्यादा बेकार यहाँ पे निकल करके आती है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगला जो फोटो है वो यहाँ पे मेन सेंसर से क्लिक करा गया है, जो मेन Camera है उससे क्लिक करा गया है। और यहाँ पे जो नाइट मोड है वो बहुत ही तगड़ा निकल करके आता है। यहाँ पे अगर मैं जूम करके आपको दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये छोटे छोटे आप मंत्र भी पढ़ सकते हैं। इतना अच्छा डिटेल से कैप्चर करा है इसके नाइट मोड ने मेन वाले सेंसर से। तो अगर आपको यहाँ पे लो लाइट कंडीशंस में फोटो क्लिक करना है तो आपको जो है यहाँ पे मेन सेंसर को यूज करना चाहिए। अगला फोटो है यहाँ पे सेल्फी वाला फोटो। यहाँ पे जो है मैंने लो लाइट कंडीशन में इसको क्लिक करा है नाइट मोड के साथ। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें जो है बिल्कुल भी डिटेलिंग नहीं है और सेल्फी में जो है नाइट मोड बिल्कुल भी अच्छे तरीके से काम नहीं करता है।
तो अभी भी जो सैंपल देख रहे हैं ये है 720p 30 FPS। यहाँ पे जो आप देख सकते हैं स्टेबलाइजेशन काफ़ी ज़्यादा सही है। मैं जो है यहाँ पे नॉर्मली वॉक कर रहा हूँ और आपको यहाँ पे स्टेबलाइजेशन देखना है किस प्रकार का है। OIS यहाँ पे जो है बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करता है 720p में, और 720p में जो है आपको कोई भी तरीके का यहाँ पे जो है आ, देख सकते हैं आ, कोई भी तरीके का यहाँ पे जो है आपको कोई भी ये फील नहीं होगा, जर्क वगैरह कुछ भी फील नहीं होगा। ये है 1080p 30 FPS। यहाँ पे जो है मैं नॉर्मली ही चल रहा हूँ, तो आपको यहाँ पे देखना है कि कितना जो है आपको जिटर या फिर क्या मिल रहा है। यहाँ पे आप जो है OIS देख सकते हैं कैसे काम कर रहा है। मैं जो है यहाँ पे नॉर्मली अपना जो है वॉक कर रहा हूँ और आपको यहाँ पे देखना है कि कितना OIS काम कर रहा है। वैसे HDR जो है यहाँ पे वीडियो में उतना ढंग से काम नहीं करता। यहाँ पे जो है मैंने AI highlight ऑफ रखा है। अगर आप यहाँ पे AI highlight ऑन रखते हैं तो आपको जो है ये HDR ठीक होता हुआ दिखेगा। अब ये जो फुटेज आप देख रहे हैं ये यहाँ पे 1080p 60 FPS AI highlight यहाँ पे मैंने ऑन कर दिया है। तो आपको यहाँ पे देखना है कितना डायनामिक रेंज आपको देखने को मिल रहा है, कैसा आपको जो है स्टेबलाइजेशन देखने को मिल रहा है, ये सब आप यहाँ पे देख करके मुझे बता सकते हैं। बाकी गाइज यहाँ पे जो है OIS अब 1080p 60 FPS में OIS उतना कुछ ढंग का काम नहीं कर रहा है। OIS मुझे ऐसा लगता है कि यार यहाँ पे 720p या फिर 1080p 30 FPS तक ही काम करता है, उसके बाद जो है यहाँ पे OIS उतना ढंग से काम नहीं करता।
और ये है फोर के थर्टी एफ पी एस, इसका मैक्सिमम क्वालिटी। इसमें जो है आपको ओ I S का बिल्कुल भी जो है यहाँ पे आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। तो ओ I S यहाँ पे जो है बिल्कुल भी अनेबल नहीं आता है और स्टेबलाइजेशन बहुत ही बेकार रहती है फोर के में। तो आप यहाँ पे देख करके जज कर सकते हैं, ओ I S बहुत ही बेकार है यहाँ पे फोर के में। और ये है यहाँ पे वाइड एंगल Camera, जिसमें आपको maximum ten eighty P thirty F P S पे जो है रिकॉर्डिंग देखने को मिलेगा। इसमें जो है डायनामिक रेंज बहुत ही बेकार रहती है और साथ में इसका जो पिक्चर क्वालिटी है वो भी एकदम बेकार है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं।
आपने देख लिया Camera सैंपल्स। मुझे जो है यहाँ पे इसके Camera सैंपल्स बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगे हैं। Camera का परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है। यहाँ पे डेफिनेटली इस प्राइस पॉइंट पे ये Nord CE 2 और Redmi के Note 10 Pro Max को डेफिनेटली यहाँ पे ये कंपटीशन देता है। हालांकि दोस्तों वीडियो वाले पार्ट में यहाँ पे जो OIS दिया गया है उसमें यहाँ पे OIS जो है वो उतना अप टू द मार्क नहीं आ पाया है। OIS के बारे में आपको पता ही होगा, काफ़ी अच्छा खासा कॉन्ट्रोवर्सी हो चुका है, बट गाइज यहाँ पे OIS जो है इसमें उतना अच्छा सच्ची में देखने को नहीं मिलता। और सेल्फी Camera भी जो दिया है वो भी मुझे अच्छा लगा है, उतना कुछ खास नहीं है बट यहाँ पे अच्छा है। ओवरऑल जो है Camera सिस्टम बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है फोटोज़ क्लिक करने के लिए। बट अगर आप इसे सोच रहे हैं कि व्लॉगिंग के लिए बाय करें या फिर यहाँ पे जो है डे टू डे वीडियोज़ के लिए बाय करें तो आपको इसे जो है इग्नोर करना चाहिए, क्योंकि इसमें जो OIS promise किया था वो यहाँ पे Realme provide नहीं कर पाया। बट स्टिल इसका जो EIS है वो काफ़ी अच्छा काम करता है। और ओवरऑल यहाँ पे आपको सारे एंड्रॉयड 12 की फीचर्स देखने को मिलते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे जो Realme के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स है Realme UI 3.0 में वो भी आपको यहाँ पे सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। ओवरऑल UI में कोई भी लैग नहीं है, बट गाइज यहाँ पे जो है कभी कभार मुझे जो है ये वाला जो ड्रॉर है ये आपको कभी कभार जो है वो नीचे नहीं आता है। ये वाला जो छोटा सा बग है ये अभी भी देखने को मिलता है, बट ओवरऑल जो है यहाँ पे आपको कोई भी जो है लैग या स्टटर देखने को नहीं मिलता यूआई के अंदर। बैटरी की बात करूँ, इसमें आपको 4500 mAh की बैटरी दी गई है। यहाँ पे थोड़ा सा और बैटरी दिया जा सकता था, बट गाइज यहाँ पे जो है इसमें फास्ट चार्जिंग भी दिया गया है विद 65 वॉट डार्ट चार्जिंग, जो आपको चार्जर बॉक्स के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे फुल चार्ज होने में यहाँ पे कंपनी ने क्लेम किया है कि 44 मिनट्स का टाइम लगता है, बट मेरे एक्सपीरियंस में यहाँ पे इसको अप्रॉक्सीमेट एक घंटे का टाइम लग गया था फुल चार्ज होने में। तो गाइज यहाँ पे जो है 44 मिनट जो है वो यहाँ पे नहीं लगता, थोड़ा सा ज्यादा ही लगता है इसको फुल चार्ज करने में। ओवरऑल मेरे फर्स्ट इंप्रेशंस कुछ इस प्रकार के थे। अब आपको जो है इसके Detailed Review के लिए वेट करना है। मैं जो है इसको 15-20 दिन यूज करूंगा, उसके बाद आपको जो है अच्छी तरीके से Detailed Review दे दूंगा इसका। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।